हेलो फ्रेंड, राधे राधे। और कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप अच्छे होंगे। मैं अंजलि, Anjali ji ki rasoi में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज महाशिवरात्रि व्रत वाला बनाएंगे खिले खिले साबूदाना का खिचड़ी। बने रहिए मेरी वीडियो में। फ्रेंड, मैंने यहाँ पे साबूदाना लिया, इसको अच्छे से धो लेंगे दो तीन पानी। तो मैंने दो तीन पानी से धो लिया था फ्रेंड, और इसी गिलास से मैंने साबूदाना लिया था। बहुत ही छोटा गिलास है हमारा। जिस गिलास या कप या कटोरी से साबूदाना ले, उसी से थोड़ा सा कम पानी डालकर दो घंटे के लिए रेस्ट पर रख दें। फ्रेंड, दो घंटे हो गया था, हमारा साबूदाना बिल्कुल ही सॉफ्ट हो गया है फूल करके। मैंने साबूदाना लिया है और यहीं पे आलू को उबाल के छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। मूंगफली का दाना लिया है जिसे भून लिया है मैंने। हरी मिर्च और जीरा लिया है। तो चलिए चलते हैं अपने चूल्हे के पास और बनाते हैं साबूदाना का खिली खिली खिचड़ी। यहाँ पे मैंने आग को जला लिया था और कढ़ाई रख दी थी। कढ़ाई हमारा गर्म हो गया था। इसमें मैंने दो चम्मच घी डाल दिया था। गाय का घी डाला है मैंने। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं या किसी भी घी में बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे जीरा डाल लिया है। जीरा हमारा सिक रहा है। जीरा सिक गया है फ्रेंड। यहीं पे हम डाल लेते हैं हरी मिर्च। हरी मिर्च को भी थोड़ा सा सिकने देते हैं। उसके बाद डाल लेंगे इसमें हल्दी पाउडर। कलर के लिए थोड़ा अच्छा लगता है कलर। आप चाहें तो हल्दी नहीं भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड, मैंने यहाँ पे हल्दी डाल लिया है। अब इसे चलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे ताकि हमारा हल्दी पक जाए। यहीं पे मैं डाल ले रही हूँ आलू। आलू को भी चलाते हुए थोड़ा सा क्रंची करेंगे कि आलू हमारा भून के क्रिस्पी हो जाए। तो फ्रेंड, मैंने चलाते हुए आलू को क्रिस्पी कर लिया है और आप देख सकते हैं साबूदाना हमारा कितना ही सॉफ्ट हो गया है। यहीं पे डाल लेते हैं साबूदाना को भी और अच्छे से चलाते हुए इसे भी भूनेंगे ताकि आलू और साबूदाना दोनों ही क्रिस्पी हो जाए। फ्रेंड, इसमें मैंने कोई मसाला यूज नहीं किया है। अगर आप मसाला खाते हो तो मसाला भी डाल सकते हैं। यहीं पे मैंने मूंगफली के दानों को डाल लिया है। अब सारे चीज़ों को अच्छे से चलाते हुए हम भूनेंगे बिल्कुल क्रिस्पी होने तक, तभी खाने में टेस्टी लगेगा। और यहीं पे डाल लेंगे स्वाद अनुसार नमक। सेंधा नमक लिया है फ्रेंड मैंने, क्योंकि ये व्रत का नमक होता है। अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियो आज की अच्छी लगती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। व्रत में बनाकर तो इसे खा सकते हैं, लेकिन आप ऐसे भी बनाकर खा सकते हैं क्योंकि ये टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी होता है।
तो लीजिए हमारा साबूदाने का खिली खिली खिचड़ी बन के तैयार हो गया है। फ्रेंड 10 मिनट लगता है बनाने में, बहुत जल्द बन के तैयार हो जाता है। टेस्टी और हेल्दी खिचड़ी आप भी बनाकर खाइए इस महाशिवरात्रि। राधे राधे।